हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं इसी लाइविट सौमया आर आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ स्पॉंजी जूसी अंगुरी रस्मलाई की रेसिपी इसे एक बार आप जो बराएंगे न घर में आपके घर में इसी की मांग होगी कोई भी पैकेट वाले दूद से इस दूद या कोई भी पैकेट वाला दूद मैंने यहाँ पैकेट वाला लिया है दूद अभी इसे उबलने देते हैं बीच इसमें इस तरह चला लीजेगा ताकि वह मलाई जमना न पाए इसमें उबला गया है अभी ग्यास को आफ कर लेंगे और इसे एक या दो मिनिट के लि पानी इन दोनों को अच्छे से मिला लेंगे इसी मिक्स्टर को हम दूद में थोड़ा थोड़ा डालेंगे और इसी मिलाएंगे दूद को फटने तक थोड़ा थोड़ा मिक्स्टर इस तरह डालेंगे और मिलाते रहेंगे अगर आपको जरूरत हो तो और थोड़ा विनिग पानी का मिक्स्टर बना सकते हैं मेरा यहां सारा मिक्स्टर जो है यूज हो चुका था देखिए अब यह अच्छे से फट गया है 3-4 मिनिट के लिए इसे रख देंगे थोड़ा सेट होने देंगे इसे दिके इसेट हो गया है इस तरह हम इने कट्ठा कर लिया है आप चाहो तो इसे सूती के कपड़े भी छान सकते हो नहीं तो इस तरह चलनी से भी निकाल सकते हो और इस पानी का आप यूज कर सकते हो आटा गुंदे के टेम या सबजी अबजी में आप डाल सकते हो बहुत हेल्दी होता है यह वाला पानी अलग निकालने के बाद देखिए, प्लेन वाटर से एक बार इसे धोलेंगे, विनीकर का जो टेस्ट है वह ताकि निकल जाए उसमें से, हलके से देखिए, इस तरह हलके से ब्रेस करेंगे, बहुत जोर से नहीं, अगर आपको इस तरह करने में प्रावलम हो रही है तो आपको कोई भी सूती का कपड़ा यूज करके इसे चान सकते हैं अभी छेना को 10-15 मिनिट के लिए अलग रख देंगे ताकि जो भी बचावा पानी वह भी निकल जाए अभी मैंने एक बरतन में डाला है आदा लिटर दूद इस बार आप थोड़ा गाड़ा वाला दूद लेंगे प साथी डाला है 3-4 टेबल स्पून चॉप्र ड्राइफ फूट्स बादाम पिस्ता आप अपने मर्ची का कोई भी डाल सकते हैं और इसमें में डाला है एलो फूट कलर टूपिंच बिल्कुल थोड़ा सा डालेगा बहुत जारा पीला नहीं करना है इसे ना गाड़ा होने तक पूबालना है अभी लाश्न में डाला है क्योरा वाटर आला चमाच आप चाहो तो इलाइची का पॉड़र भी डाल सकते हो एच्छे से गाड़ा हो गया है अब इसे उतार लेते हैं थंडा कर लेंगे फिर एक बड़े से बरतर में मैंने डाला है एक कप चीनी और साथ ही ड जारा गाड़ा वाला चास्टी नहीं चाहिए इसे अभी लोफले में उबलने देते हैं अभी छेना के तरह आते हैं चेना में से दीखे सारा पानी निकल गया है चेना को अभी ये तरह तोड़ के मसल लेंगे पूरा स्मूत ट्रेकश्टर में लाना एक हतेलिक हेलस्ट से मसल लेंगे इदव क्रीम जो बनाते हैं उस तरह वाला टेक्श्टरम बनाना इसे थोड़ा सबील गार्ट नहीं होना चाहिए एक वर अच्छे से मसलने के बाद मैंने इसमें डाला है एक चमच कान फ्लोर इसे भी मिक्स कर लेंगे और इसमें बेकिंग सोडा, बेकिंग पौडर या सूजी का इस्तमाल नहीं किया है इतना ही काफी है इसे भी अच्छे से स्मूठ टेक्च्चर आने तक मसलेंगे इतना अच्छा आपका रस्मलाय बनेगा इतना हो गया है बहुत अच्छे से स्मूठ टेक्च्चर में आ गया है अब इसका छोटे-छोटा बॉल्स बना लेंगे बिल्कुल छोटे-छोटे हिसे में आप निकालेंगे इसे देखिए इस तरह के जब यह चाच्छने में उबलेगा ना तो थोड़ा अचा बड़ा साइज में बन जाएगा और हम यहां मीनी रस्मलाय बना रहें न चुटा-चुटा बनाना है और इसका बॉल बना लेंगे एकदम स्मूथ फिनिश देंगे थोड़ा सा भी ब्रेक नहीं होना चाहिए फटा हुआ नहीं रहना चाहिए नहीं तो आपका रस्मलाय फट जाएगा एकदम स्मूथ इस त इस तरह सारा गोल बना लेंगे पानी रेखिए उबलने लगा है उबलते हुए पानी में एक मेरी पहले डाल के देख लिया है चेक कर लिया है अगर रस्मूला नहीं फट रहा है तो बागी कर डालेंगे अगर फटा होगा तो इसमें और फटा सा कॉन फ्लाव मिक्स कर लें इक बार में सारा नहीं डालेंगे हमें यां पानी के टेंपरेचर को कमनी करना है उबलते हुए पानी में डालना है आप एक यह बार डालोगे ना तो पानी थोड़ा थंड़ा होने लग जाएगा पूरा डाल लिया है अब इसे ढख कर हाई फ्लेम में दस मिनिट के लिए पकाएंगे दस मिनिट तक ढखकन नहीं हटाईएगा दस मिनिट के बार ढखकन हटाके इस तरह चमच के उल्टे भागे देखिए हलके से इस तरह घुमाईएगा हलका से तो तूट जाएगा इस तरह अच्छे से घुमा लेजिएगा ताकि वह अच्छे से दूसरे तरह भी पक जाए फिर इसे ढखक कर फिर से दस मिनिट के लिए इसे हाई फ्लेम में उबालेंगे यह मुनी रसगुला है तो जल्दी ही बन जाएगा ज्यादा टाइम नहीं लेता है यह उबार एक चेक करेंगे देखिए देखिए यह अंदर तरह कच्छे से पक चुका है जिसे में दबार रियो ना फिर वह अपने शेप में आ जा रहा है अभी ग्यास को आफ कर लेंगे ग्यास को आफ करके तुरांत यह रसगुले को ना चाशनी में से निकालके आइस वाला पानी में डालेंगे इससे न इसका शेप भी नहीं बिगड़ेगा इसको शौक देंगे बस शिप एक यह दो मिनिट के लिए रखेंगे बस आइस अपटर में और इसे निकाल लेंगे देखें पानी पूरा निच्ओड कर वानने इसा इसमें फिर से पानी में डाला है अपने शेप में आ जा रहा है एक दम परफेक्ट बनात्यै तोर जिखाते हूं एकदम अंदर यह जालेदार बनात्यां बमात्या से तिक निकल जाए बिल्कुल हलक्यात उसे मैं दबा रही हूं बहुत जोर से नि दबा रही जितना भी से दबाऊ नहीं है अपने पुराने वाले शिप में आ जा रहा है गोल बन जा था दूथ का जो मिठास है ना पूरा अंदर तक गया हुआ है रसमलाई के दम पॉर-फेट बनके तयार है दिखे, अभी तक यह गोल-गोल शेप में है चप्टा नहीं हुआ है पॉर-फेट बना हुआ है एक दम जूसी स्पॉंजी टीष टील अंगुरी रसमलाई बनके तया है अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए ठाइक ये फॉर वॉचिंग